जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस वीडियो की शुरुआत में सबसे पहले आज हम खेलने वाले हैं एक क्विज। इस क्विज में आपको कुछ नहीं करना है, मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊंगा और उस तस्वीर में आपको कुछ मैं ढूंढने के लिए कहूंगा, आपको वही चीज़ ढूंढना है। अब ये तस्वीर जो अभी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये तस्वीर है vaani kapoor की और ये सीन है मूवी Shamshera का। आपको इस तस्वीर में, इस सीन में बच्चे को ढूंढना है। मिल जाए तो बताना। मिला? नहीं मिलेगा, ज़्यादा सर मत खपाओ, क्योंकि इस सीन में बच्चा जो है ना वो अपनी अलग ही जंग लड़ रहा है अपने अस्तित्व की। क्योंकि जिस सीन में बच्चे को होना चाहिए था, अरे बच्चा नहीं तो बच्चे के नाम पे पुतले को होना चाहिए था, वो यहाँ पर है ही नहीं। मतलब डेढ़ सौ करोड़ रुपए में बनी एक Shamshera में बच्चे के लिए एक पुतला भी यूज़ नहीं कर पाया। अरे डेढ़ सौ करोड़ रुपए कहाँ खर्च किए, मैं तो ये पूछ रहा हूँ। क्योंकि मतलब या तो आप ये सोच रहे हो कि भाई पब्लिक इस सीन में vaani kapoor में ज़्यादा इंटरेस्टेड होगी बजाय बच्चे के, या फिर आपके दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा था। हाँ था, था एक समय, बिल्कुल था एक समय जब पब्लिक इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देती थी और बोलती थी चलो ठीक है मूवी ही तो है। लेकिन आज की डेट में जब टिकटों के रेट तीन सौ चार सौ रुपये हो रहे हैं ना, तब पब्लिक ध्यान दे रही है, हर एक चीज़ की तरफ ध्यान दे रही है। और जैसे मैंने यहाँ पर ध्यान दे दिया है ना, वैसे कई सारे और लोग हैं जिन्होंने कि यहाँ पर ध्यान दे दिया है, और ध्यान दे दिया है तो फिर क्या बताएं, पब्लिक से लताड़ तो लगनी ही थी। आज से कुछ समय पहले रणबीर कपूर की एक फिल्म आई थी जिसका नाम था Shamshera. इस फिल्म से मेकर्स को काफ़ी उम्मीदें थी, लेकिन फिल्म रिलीज होने के बाद ही सारी की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। डेढ़ सौ करोड़ रुपए के बजट में बनी फिल्म ने बॉक्स ऑफिस को ऐसा निराश किया जैसा किसी ने सोचा भी ना था। इस फिल्म को लेकर प्रमोशन तो बहुत हुए, फिल्म की काफ़ी तारीफ भी हुई, फिल्म को बड़े बजट के साथ बनाया गया था, लेकिन फिर भी फिल्म ने इतनी सारी गलतियां करी कि फिल्म अपने पैरों पर कभी खड़ी ही नहीं हो पाई। और बिजनेस तो खैर हम छोड़ ही दें। फिल्म की कहानी को तो दर्शकों ने नापसंद किया ही था, इसके अलावा अब Shamshera का फिल्म का एक सीन सोशल मीडिया पर खासा वायरल हो रहा है। इसके बाद दर्शकों ने जोरों से मेकर्स के मजे लेने शुरू कर दिए हैं और आज हम इसी बारे में ज़रा चर्चा करने वाले हैं। दरअसल रणबीर कपूर बॉलीवुड में एक बड़े सितारे की हैसियत रखते हैं। ऐसे में उनकी फिल्म का इतना बुरी तरह से फ्लॉप होना रणबीर के लिए खुद ही एक बहुत बड़ा धक्का था। Shamshera फिल्म में रणबीर कपूर के साथ vaani kapoor और संजय दत्त भी अहम भूमिकाओं में रहे थे। संजय दत्त और रणबीर कपूर के बीच फिल्म में फाइटिंग सीन्स भी देखने के लिए मिले थे। फिल्म के आखिर में रणबीर कपूर संजय दत्त से युद्ध कर रहे थे और इसी सीन में vaani kapoor भी एक हाथ में बच्चा लिए दूसरे हाथ से तलवार लिए लड़ रही थी, मानो झांसी की रानी। खैर, बस यहीं पर सारी की सारी कड़ी फंस गई। दर्शकों ने ऐसी बात ढूंढ निकाली जिसके बाद मेकर्स को फजीहत का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दूं कि vaani kapoor जिस बच्चे को लेकर शूट कर रही थी वो सीन में साफ दिख रहा है कि वो कोई बच्चा नहीं है, बल्कि एक कपड़े को लपेट कर ऐसे बना दिया गया जिससे मालूम पड़े कि ये कोई बच्चा हो। मेकर्स को लगा कि इंडियन ऑडियंस है, इस कमी को तो ढूंढ पाएंगे नहीं, लेकिन भारतीय दर्शक तो इतने ध्यान से फिल्म देखते हैं कि आपको क्या ही बताएं। भारतीय दर्शक समझदार हो चुके हैं, उन्होंने ध्यान से फिल्म को देखा और उन्होंने ये अंतर भी साफ नजर आया कि मतलब यहाँ पर क्या चल रहा है। आपको बता दें कि मेकर्स ने ये भी कोशिश नहीं करी कि vaani kapoor के हाथ में कोई गुड़िया या फिर टेक्निकल मतलब वीएफएक्स से ही कुछ कर देते, बल्कि उन लोगों ने तो वैसे ही कपड़ा लपेट कर वानी को दिखाना उचित समझा। जनता को नासमझ समझने वाले मेकर्स की फिल्म इस तरह पिटी कि वो अपना मूलधन भी नहीं जुटा सकी और बस वहीं से सारे कचरे होना शुरू हो गए। इतनी बड़ी फ्लॉप और इस तरह की गलती करने के बाद भी मेकर्स के पैर सातवें आसमान पर रहे और खुद अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने वाले मेकर्स ने काम किया।
उस फिल्म पर नाज करते रहे जिसे दर्शकों ने नकार दिया। इसके अलावा फिल्म की स्टार कास्ट भी निर्देशक का बचाव करती दिखी, लेकिन दर्शकों ने अब एक ऐसे राज पे से पर्दा उठा दिया है जो फिल्म की पूरी टीम के लिए एक शर्मनाक साबित होगा। इसी को लेकर ट्विटर के ऊपर काफ़ी सारे मज़ेदार ट्वीट्स भी आ रहे हैं। अब भाई जाहिर सी बात है, आप इतनी बड़ी गलती करोगे इतने बड़े पर्दे पर तो फिर दिक्कत तो होगी। तो कुछ ऐसा ही यहाँ पर भी हुआ। सबसे पहले गुमान सिंह राठौर लिखते हैं कि let's just assume that there is a baby. यहाँ पर एक बच्चा है, आप बस अज्यूम कर लीजिए, पर मुझे लगता है लोग बच्चे से ज़्यादा vaani kapoor में इंटरेस्टेड है। खैर, रोहित रेव लिखते हैं and then they say people are boycotting their movies and they fail to realise the shoddy workmanship of their craft. इसके आगे एक और ट्वीट में लिखा है कि Yashraj Films at least go and learn from Prashanth Neel, R R R Rajamouli sir, how to make films and editing for new baby scene. Actress was holding the clothes, at least she should have hold a baby toy and could fight so that it could be real scene. Now it looks like she is holding her old night clothes. <laughs> It seems that baby is of Ranbir's ex-girlfriend and on full dieting for coming project for child actress in Shamshera 2 sequel, and Karan Chakka is planning to launch him like Alia. Swati लिखती हैं babe where is the baby. Shreyas लिखते हैं Shamshera just another period drama, very weak writing, no emotional connect with either characters, many scenes remind of other films from the genre, hardly a couple work and it's unexciting overall. Ukesh VFX, visual and music, Ranbir perfect, dull. Madruk ने लिखा है कि watch Shamshera just now, keeping boycott culture apart, this really is a bad movie. <laughs> लो, ये एक अलग लेवल की बेइज्जती है। No emotional connect, always loud music, Shamshera at fight scenes, movie name should be Balli. <laughs> Indians are shown more violent villains than Britishers, headache. मतलब भारतीयों को ही भारतीयों के खिलाफ दिखा दिया गया। खैर, एशियन टाइम्स लिखते हैं the director made a big mistake in the Shamshera movie scene. Vaani Kapoor used a bundle of clothes instead of the baby in a fight scene. साफ दिख रहा है, दिख तो क्या कह रहा है। निखिल लिखते हैं ये बॉयकॉट गैंग के कारण uh, सारे मीम मटेरियल वेस्ट हो रहे हैं। Was this movie boycotted और ऑडियंस जस्ट इग्नोर्ड इट? सीधी सी बात है, मुझे तो लग रहा है इसको इग्नोर ज़्यादा किया गया था। रवीश भारती इसके ऊपर लिखते हैं another annoying thing, first they showed how Ranbir travelled so long, even crossed a mountain to reach uh, Nagina from Kaza, but later everyone else kept traveling back and forth like uh, both places are neighboring villages. मतलब पहले तो दिखा दिया कि इतना दूर दूर तक उसे ट्रैवल किया और बाद में जिस तरीके से ट्रैवलिंग दिखाई है वो तो मतलब नाकाफ़ी है। रवीश ने और लिखा है कि I only fast forwarded till half movie and found iconic scenes copied from Mad Max Fury Road, Aladdin, Dark Knight Rises and Gladiator. इतनी जगह से कॉपी की गई है। ट्यूलिप लिख सुमन लिखती हैं कि we used to get at least a baby size toy and wrap it up for out stage plays in college and these guys didn't think it was required. I am amazed. भाई बड़ी पिक्चर बन रही थी, छोटी छोटी बातों के ऊपर ध्यान नहीं देते, बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी चीज़ें होती रहती हैं। विघ्नेश लिखते हैं what's the point of chaining her around the neck when that ring is bigger than her than her head, one can easily take that off, such a big ring, <laughs> but बाय जस्ट शेक, मतलब जो गले में जो चेन की बात लगी, रिंग डाली गई थी कैदियों वाली, उसके बारे में बात कर रहे हैं भाई साहब कि वो इतनी बड़ी थी कि वो ऐसे ही करके बाहर आ जाती, तो समझ में नहीं आ रहा इतनी बड़ी डालने की ज़रूरत क्या थी। If you take audience for granted then the audience does the same. उन्होंने भी आपको ग्रांटेड ले लिया। बाबा बकर चंद लिखते हैं, sorry for such statement but the thought audience will be more interested in body part which is coming out from Vaani Kapoor blouse. ओहो, instead of focusing on baby, film makers think always show glamour in all possible ways and we are done. तो भाई पब्लिक ने इस तरह का कुछ रिस्पांस दिया है अब Shamshera को लेकर, और मुझे कहीं से कहीं तक भी पब्लिक का रिस्पांस बिल्कुल गलत नहीं लग रहा है, क्योंकि अगर आप मेकर्स को कचरा दोगे तो पब्लिक भी बदले में आपको कचरा ही कर देगी। क्योंकि आप समझो ना यार, आज की डेट सोशल मीडिया का एज है, आपको हर एक चीज़ को इतनी डिटेल में परखने का टाइम मिल जाता है सोशल मीडिया पर कि आप पॉज करके भी देख सकते हो, जूम करके, भाई क्या है। मेकर्स ने नहीं सोचा होगा कि हम कपड़ा लपेट के दिखा देंगे तो पब्लिक पकड़ पाएगी, लेकिन पब्लिक हो चुकी है डेढ़ शानी। पब्लिक आज की डेट में चीज़ें पकड़ने लगी है और आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि पब्लिक क्यों पकड़ रही है, कैसे पकड़ रही है। अगर आप इन चीज़ों को नहीं समझोगे ना तो कहीं ना कहीं आपको ही परेशानी होने वाली है। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरे वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।